Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे SK JHA SIR की साइंस की biology का Reproductive system प्रजनन तंत्र का एमसीक्यू लगाएंगे। इसके पहले हम लोगों ने थ्योरी सेक्शन को अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। तो यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां से आप लोग पहले थ्योरी सेक्शन लगा लीजिए, उसके बाद हम लोग एमसीक्यू करेंगे। चलिए एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। यदि डैश शामिल हो तो और भी अधिक विविधता उत्पन्न हो जाती है। इसका सही आंसर होगा ए, लैंगिक प्रजनन। हम लोग प्रजनन के बारे में पढ़े थे कि प्रजनन दो प्रकार के होते हैं, लैंगिक प्रजनन और अलैंगिक प्रजनन। लैंगिक प्रजनन में क्या होता है? लैंगिक प्रजनन और अलैंगिक प्रजनन। लैंगिक प्रजनन में सेक्सुअल प्रोडक्शन सेक्सुअल होता है और अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव नहीं होता है। अब दूसरा सवाल है, अलैंगिक प्रजनन जो है लैंगिक प्रजनन से भिन्न है, तो अलैंगिक प्रजनन में डैश होगा। तो अलैंगिक प्रजनन में होगा नए जीव अनुवांशिक रूप में जनक माता पिता के समान होते हैं। तीसरा सवाल है, पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा होता है? तो इसका सही आंसर होगा वृषण। पुरुष का जो प्राथमिक यौन अंग होगा, जो सेक्सुअल सेक्सुअल का जो प्राइमरी अंग होगा वो वृषण होता है। अब है सिंग सिंगैमी कहलाता है, बहुत ही सिंगैमी कहलाता है जब एक शुक्राणु और एक अंडाणु में एक शुक्राणु और एक अंडाणु दोनों आपस में आकर संयुग्मन करते हैं, मिल जाते हैं, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं? सिंगैमी कहते हैं। बढ़ते भ्रूण के धारण के पोषण के लिए हर महीने मादा प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा अपने आप को तैयार करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा बी, गर्भाशय। मानव नर में मूत्र और वीर्य का प्रवाह के लिए एक ही मार्ग है जिसे डैश कहते हैं। इसका सही आंसर होगा मूत्र मार्ग। मूत्र मार्ग से क्या होता है? वीर्य और मूत्र दोनों का प्रवाह होता है, जिसे हम लोग मूत्र मार्ग कहते हैं। गतिशील जीवाणु कोशिका को कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा नरयुग्मक। गतिशील जीवाणु जो होता है कोशिका को नरयुग्मक कहा जाता है। अंडा अंडाशय के से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर होगा सी, डिंब वाहिनी में।
अब है अमीबा में प्रजनन कैसे होता है? इसका सही आंसर होगा डिफ्यूजन के विधि से, विखंडन द्वारा होता है। मानव प्रजनन प्रणाली में कौन सा हिस्सा मां के रक्त से भ्रूण के पोषण प्राप्त करने में मदद करता है? इसका आंसर हो जाएगा ए, गर्भनाल में। इम्प्लांटेशन किसकी प्रक्रिया है? एक गर्भाशय के लाइनिंग से संयुग्मक का जुड़ना। प्रोस्टेट ग्रंथि किसके नीचे मौजूद होता है? इसका सही आंसर होगा ए, मूत्राशय के नीचे। मानव शरीर में प्रोस्टेट एक डैश है। अभी जस्ट हम लोग पढ़े हैं, मानव शरीर में प्रोस्टेट एक ग्रंथि है। उस अंग का नाम दे जहां भ्रूण का विकसित होता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन, ए गर्भाशय। वृषण में डैश उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। इसका सही आंसर होगा अंडकोश के थैली में। अंडकोश के थैली में जो होता है वृषण के उदर गुहा बाहर स्थित होते हैं। निषेचन के परिणाम स्वरूप किस एक का निर्माण होता है? इसका सही आंसर होगा जाइगोट। निषेचन के परिणाम स्वरूप क्या होता है? जाइगोट का निर्माण होता है, जहां पर जहां पर बच्चों का विकास होता है। मनुष्य के नवजात शिशु के स्तन ग्रंथि से निकलने वाले स्राव को पिलाया जाता है, जिसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। कोलेस्ट्रॉल को डैश प्रदान करता है। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, रोग प्रतिरोधक शक्ति। कोलेस्ट्रॉल में क्या होता है? माँ के दूध में जो दूध होता है उसमें कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है और उस कोलेस्ट्रॉल में रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, ना कि प्रोटीन। अब डिंब के साथ शुक्राणु का निषेचन क्या होता है? फैलोपियन ट्यूब में। डिंब के साथ जो शुक्राणु निषेचन करता है वो फैलोपियन ट्यूब में संपन्न होता है। अब गर्भ निरोधक गोलियां में डैश शामिल होता है। तो गर्भ निरोधक गोलियां में जो शामिल होता है प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन का यौन मिश्रण, गौण मिश्रण जो शामिल होता है वो गर्भ निरोधक गोलियां में शामिल होता है।
प्रजनन ऊतक के परिपक्व होना शुरू हो जाने पर समान रूप से शरीर का विकास कम होने लगता है। किशोरावस्था की इस स्थिति को डैश कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा यौवन। Answer is C. निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रजनन कोशिका है? युग्मक। युग्मक क्या होता है? एक प्रजनन कोशिका है। महिलाओं में यौवन की शुरुआत किस अवस्था में होती है? इसका सही आंसर होगा रजोदर्शन में। महिलाओं में जो यौवन की शुरुआत होती है रजोदर्शन में होती है। मादाओं में अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा अंडाजनन। मादाओं में जो अंडा उत्पन्न करने की प्रक्रिया जो है उसको अंडाजनन कहलाती है। गर्भाशय में भ्रूण पोषण प्रदान करने वाला ऊतक है। इसका सही आंसर होगा प्लासेंटा। डैश उस उम्र का नाम है जिसके दौरान मानव पुरुषों और महिलाओं के प्रजनन अंग का कार्यात्मक हो जाते हैं। गोनाइड्स युग्मकों और सेक्स हार्मोन उत्पादन शुरू कर देते हैं और मानव यौन के प्रति परिपक्व हो जाते हैं। इसका सही आंसर होगा आंसर is D, किशोरा अवस्था में। पुरुषों में वृषण कोश शरीर के बाहर क्यों होते हैं? जो पुरुष में है वृषण कोश शरीर के बाहर क्यों होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शुक्राणु निर्माण के लिए समान शरीर का तापमान की तुलना में कम तापमान की आवश्यकता होती है। शुक्राणु निर्माण तभी होगा जब शरीर के तापमान की तुलना में कम तापमान हो। बढ़ते भ्रूण के लिए पोषक ऊतक के रूप में कार्य करता है। इसका सही आंसर होगा सी, भ्रूण पोष। शुक्राणु और युग्मक के संयोग की कौन सी प्रक्रिया युग्मज नामक एक संरचना के निर्माण में परिणमित होती है? इसका सही आंसर होगा निषेचन। शुक्राणु और युग्मक जब दोनों आपस में मिलते हैं तो वहां पर निषेचन शुरू हो जाता है, जो संपन्न होता है जाइगोट में। शुक्राणु का निर्माण डैश में होता है। इसका सही आंसर होगा वृषण में। शुक्राणु का निर्माण जो होता है वृषण में होता है। उस वाहिनी उस वाहिनी का नाम बताइए जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु के शरीर में ले जाती है। शुक्रवाहिका। डैश में मांसपेशियां के लयबद्ध संकुचन के परिणाम स्वरूप बच्चा पैदा होता है। इसका सही आंसर होगा गर्भाशय।
गर्भाशय डैश के माध्यम से योनि में खुलता है। इसका सही आंसर होगा बी, गर्भाशय अर्थात ग्रीवा। मादा रोगाणु कोशिकाएं या अंडा किसमें निर्मित होते हैं? इसका सही आंसर होगा ओवरी, जिसे अंडाशय कहते हैं। ग्राफियन फुटक फोलिकल की गुहिका को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा कोटर एंटमो। शुक्राणु अस्थायी रूप से डैश में रखे जाते हैं। इसका सही आंसर होगा अधिवृषण में। इसमें से कौन सा मनुष्य में पुरुष प्रजनन अंग का एक हिस्सा है? इसका सही आंसर होगा शुक्रवाहिका। गर्भ गर्भाशय नाल, गर्भाशय और अंडाशय ये तीनों महिलाओं में होता है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव में पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, अंडाशय, ओवरी। ओवरी जो होता है ये पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है। बाकी वृषण, शुक्रवाहिका ये सभी पुरुष में संपन्न होता है। भ्रूण के लिए भोजन संग्रहित करने वाली जनन कोशिकाओं को डैश कहा जाता है, मादा युग्मक। डैश के द्वारा शुक्राणु वृषण से बाहर आते हैं। इसका सही आंसर होगा ए, शुक्रवाहिका। इस तरह से हम लोगों ने वन से लेकर थर्टी नाइन एम सी क्यू इसमें पूरा कंप्लीट कर लिया। इसमें अप्रोक्स एट्टी एम सी क्यू दिए गए हैं, इसको बारी से हम लोग पूरा करेंगे। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इस पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपको। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।